फंड भैया बिल्कुल बच्चों की तरह समझा रहा हूं, बिल्कुल बच्चों की तरह समझा रहा हूं, एक एक चीज दिमाग के अंदर फिट बैठने वाली है आपके। अब आप बोलेंगे राहुल जी आप तो करोड़पति बना रहे थे और ये क्या समझा रहे हो हमको। भैया यही सारी गणित आपके लिए काम की होती है, करोड़पति कैसे बनोगे वो अभी बताऊंगा, आगे वीडियो आप देखते जाओ। नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम। आप सभी के चैनल पर आप सबका स्वागत है। आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं भैया एसबीआई के एक शानदार बेहतरीन म्यूचुअल फंड के बारे में। हमेशा की तरह मैं इस बार भी कहना चाहूंगा, जितना जरूरी पैसा कमाना आज की तारीख में हो गया है, उतना ही जरूरी पैसा बचाना और सही जगह इन्वेस्टमेंट करना भी बहुत जरूरी है। फाइनेंस मैनेजमेंट बहुत जरूरी है भैया। आप दिन के पचास रुपए भी बचाकर करोड़पति बन सकते हैं। कैसे बनेंगे, सारा सब कुछ प्लान का रिव्यू आज इस वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं। मात्र दिन के पचास रुपए बचाने हैं, पचास रुपए, वो पचास रुपए भी कैसे बचेंगे वो मैं बताऊंगा। जो खर्चे आप करते हैं ना, फुरफुर करते होंगे, नहीं करते होंगे तो छुपाओ मत। पचास रुपए के खर्चे दिन के आपके हो जाते हैं, चाय के अंदर, बर्गर खाने के अंदर, पताशे खाने के अंदर, या कहीं इधर उधर आप खर्च कर देते होंगे। तो पचास रुपए यदि आपने बचा लिए ना दोस्तों, तो महीने के आपके पास में सेविंग होती है पंद्रह सौ रुपए की। पंद्रह सौ रुपए की सेविंग ही आपको करोड़पति बनाने वाली है भैया। रिटर्न जो आपको मिलने वाला है एसबीआई के इस म्यूचुअल फंड से, वो अप्रोक्स बीस परसेंट का रिटर्न मिलने वाला है भैया, बीस प्रतिशत तक का रिटर्न। आप बोलोगे ऐसा कैसे पॉसिबल है? भैया पॉसिबल है, पिछले दस सालों का रिकॉर्ड है, बीस प्रतिशत का रिटर्न इसने निकाल कर दिया है। आप करते होंगे F D, R D, L I C, वहां पर भैया सात से आठ परसेंट से ज्यादा का रिटर्न नहीं मिलता है, और इतना तो महंगाई दर साल दर साल बढ़ती जा रही है, तो आपको उससे तेज रफ्तार से भागना पड़ेगा जहां पर इतना रिटर्न मिल सकता है। अपना जो टारगेटेड अमाउंट है ना, ये मैंने लिखा है, ये टारगेटेड अमाउंट है आपका वन करोड़, वन करोड़ रुपए, एक करोड़ रुपए आपको बनाने पड़ेंगे किसी भी कंडीशन में आने वाले फ्यूचर के अंदर। तो भैया आपको ये प्लान अच्छे से बेहतरीन तरीके से समझना है। चैनल के ऊपर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब का बटन प्रेस कर दीजिएगा और इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना। इन दोनों ही चीजों का भैया कोई भी पैसा मैं नहीं लेता हूं, वैसे लेता तो किसी भी चीज का नहीं हूं, आप लोगों से इंफॉर्मेशन आपको देने का काम कर रहा हूं। अब देखिए, जो जिस फंड की आज हम बात करने वाले हैं उसका नाम है SBI magnum mid cap fund. Mid cap category का फंड है भैया, बिल्कुल बच्चों की तरह समझा रहा हूं, बिल्कुल बच्चों की तरह समझा रहा हूं, एक एक चीज दिमाग के अंदर फिट बैठने वाली है आपके। मिड कैप कैटेगरी देखो क्या होता है, म्यूचुअल फंड के अंदर तीन कैटेगरी चलती है, small cap, mid cap, large cap. अब ये मिड कैप के अंदर रिस्क एकदम मिड लेवल का है, नाम से ही आप समझ जाइए मिड लेवल का है। स्मॉल कैप में ज्यादा रिस्क रहता है और लार्ज कैप के अंदर बिल्कुल कम रिस्क रहता है। तो मिड कैप कैटेगरी का हमने फंड आज उठाया है जिसका नाम है SBI magnum mid cap fund. अब भैया इसका NAV चल रहा है अभी दो सौ पंद्रह रुपए, तकरीबन दो सौ पंद्रह रुपए। अब ये NAV क्या होता है सर, ये भी समझाता हूं। आप पंद्रह सौ रुपए महीने के दे रहे हैं तो पंद्रह सौ रुपए के बदले आपको NAV मिलेगी दो सौ पंद्रह की एक है। तो आप देख लीजिए अब पंद्रह सौ में कितनी आपके पास में यूनिट्स आ जाएगी, वो यूनिट्स आएगी उसको हम NAV बोलते हैं, यूनिट्स आपके पास में आएगी।
अब देखिए रिटर्न है तकरीबन 20% तक का पिछले 10 सालों के अंदर ये रिटर्न इसने दिया है मैग्नम Mid cap fund ने। आने वाले समय में भी यही रिटर्न दे, इसकी कोई श्योरिटी नहीं है, मैं पहले ही क्लियरफाई कर दूं आपको। और इससे ज्यादा भी दे सकता है, इससे कम भी दे सकता है, लेकिन इतनी अभी दे रहा है करंटली और पास्ट के ईयर्स में इतनी इसने निकाल कर दी है। तो इसी हिसाब से हम कैलकुलेशन को भी आगे समझने वाले हैं। Expense Ratio आपका यहाँ पर 0.83% लगने वाला है, 0.83%। अब आप बोलेंगे राहुल जी आप तो करोड़पति बना रहे थे और ये क्या समझा रहे हो हमको। भैया यही सारी गणित आपके लिए काम की होती है, करोड़पति कैसे बनोगे वो अभी बताऊंगा, आगे वीडियो आप देखते जाओ। अब Expense Ratio है 0.83% भैया Expense Ratio होता है आपने म्यूचुअल फंड को पैसा दिया, लेकिन म्यूचुअल फंड तो उसके अंदर तकरीबन 40 से 50 कंपनीज है, उसके अंदर आपका फंड मैनेजर भी पैसा डाल रहा है। अब वो काम फ्री में तो करेगा नहीं, वो Rahul Kumawat तो है नहीं कि आपको फ्री में अच्छी अच्छी चीजें निकाल कर दे देगा। तो भैया वो आपसे चार्ज करेगा 0.83% Expense Ratio उसे कहा जाता है। एयूएम होता है फंड साइज है पूरे इस फंड का मिड कैप का मिलाकर 16,000 करोड़ रुपए, 16,000 करोड़ रुपए इसका फंड साइज भैया रहने वाला है एसबीआई मिड कैप कैटेगरी का। तो अब बात कर लेते हैं हम कैलकुलेशन की कि कैसे आपके पैसे की कंपाउंडिंग होती है और कैसे आप कितने सालों के अंदर करोड़पति बन जाएंगे, उसके ऊपर अब हम आते हैं। तो वो सारी कैलकुलेशन मैं आपको बताता हूं मोबाइल के अंदर करके, तो बहुत ईजिली आपको समझ में आ जाएगा। साइड में अब मैं क्या करता हूं, स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर देता हूं, मैंने कर दी है भैया। अब देखिए आपको दिख रहा होगा मंथली इन्वेस्टमेंट 1500 रुपए का। ये कुछ अलग चीज नहीं खोली है मैंने, आप भी खोल सकते हैं गूगल के ऊपर SIP calculator. Monthly investment डाल दिया। एक्सपेक्टेड रिटर्न रेट हमने 19% ही डाला है, जबकि 20 यहाँ पर पहले दे रहा है, लेकिन मैंने 1% थोड़ा सा कम कर दिया, 19 कर दिया इसको। टाइम पीरियड हम 10 साल के लिए करते हैं इसको, 10 साल यानी रेगुलर एवरी मंथ हम 15-1500 रुपए देते हैं, तो हमारा अमाउंट जा रहा है सर एक अस्सी, एक लाख अस्सी हजार रुपए जा रहा है, और जो रिटर्न आपको मिल रहा है वो 3,57,000 रुपए मिल रहा है। टोटल पांच लाख सत्ता सैंतीस हजार रुपए आपके हो रहे हैं यहां पर 10 साल के अंदर इस फंड से। आप बोलोगे करोड़ तो फिर भी नहीं बन रहे हैं, लेकिन 10 साल बाद 5 लाख की भी कोई वैल्यू नहीं बचेगी, तो क्या हम कर सकते हैं? अब मैं कहता हूं सर कंपाउंडिंग करनी है ना, इसके अंदर खेलना है आपको, तो, तो उसी ड्यूरेशन को आप लॉन्ग कर दो। ड्यूरेशन जितनी लंबी करोगे उतना फायदा मिलेगा। वो कैसे मिलेगा अभी दिखाता हूं। 10 साल में याद रखना एक अस्सी जा रहा है और 5.5 मिल रहे हैं आपको। अब देखिए 15 साल के अंदर आपका पैसा बढ़ गया है, 270 आपको देना है। रिटर्न पर गौर करिएगा, अब रिटर्न पर गौर करिए कितना बढ़ गया है, 15,30,000 रुपए आपके हो चुके हैं सीधे 5.5 लाख रुपए से। तो ये कंपाउंडिंग की पावर है, मात्र 5 साल आपने बढ़ाए हैं भैया, मात्र 5 साल आपने बढ़ाए हैं। और देखा थोड़ा सा रुकिए, यदि आपकी एज, आपकी एज 20 साल है ना, 20 साल है, 25 साल है, तो आप इजीली इसको 20 साल के लिए कर सकते हैं, 25 साल के लिए कर सकते हैं। अब मैं कहता हूं इसको आप 20 साल कर दीजिए। अब देखिए 20 साल जैसे ही आपने कर दिया है इसको, तो आपका जो अमाउंट जा रहा है सर वो जा रहा है 3,60,000 रुपए का अमाउंट जा रहा है आपका, 3,60,000 रुपए का। और जो रिटर्न आपको मिलेगा वो मिलेगा भैया, यहां से आपको रिटर्न जो मिलने वाला है वो मिलेगा 40 लाख रुपए। 40 लाख रुपए आपको 20 साल के अंदर मिलने वाला है और आपका जो पैसा जा रहा है 3.5 लाख रुपए ही जा रहा है। अब आप जादू देखना है, कंपाउंडिंग का जादू देखना है। अब देखना भैया आप, अब थोड़ा सा सब्र कर लिया ना आपने, 20 की जगह आप कर दो इसको यहाँ पर पंद्रह सौ रुपये उन्नीस प्रतिशत हमने रखा है ना, पच्चीस साल कर दो अब इसको आप। पच्चीस साल के अंदर आप देखो अब जादू, साढ़े चार लाख रुपए आपका अमाउंट जा रहा है, साढ़े चार लाख का जाएगा और आपको रिटर्न मिलेगा एक करोड़ से भी ज्यादा का, एक करोड़ से भी ज्यादा का। मात्र पांच साल के अंदर भी कंपाउंडिंग अमाउंट इतना आपका बढ़ जाएगा, आप सोच भी नहीं सकते हो, सोच भी नहीं सकते हो। आपकी बीस साल पच्चीस साल है ना, पच्चीस साल और कर दिए तो आपकी पैंतालीस से पचास साल की उम्र में जब कहीं नौकरी नहीं बचेगी, काम करने के लिए मेहनत जुनून नहीं बचेगा ना, तो ये फंड आपका बहुत काम आने वाला है, बहुत काम आने वाला है। एक करोड़ रुपए का फंड आपके बहुत काम आने वाला है। तो मैं कहता हूं एसआईपी जैसी चीज को आप किसी भी फंड के अंदर कर रहे हो, आप किसी भी फंड के अंदर कर रहे हो, लेकिन आपने लॉन्ग टाइम नहीं किया है तो भैया कोई मतलब नहीं है उसका। एक रिपोर्ट आई थी, एक रिपोर्ट मैंने न्यूज़पेपर में पढ़ी थी, मैं भी एक जर्नलिस्ट हूं, कि मैक्सिमम लोग जो अपनी एसआईपी है म्यूचुअल फंड के अंदर वो बहुत जल्दी ब्रेक कर देते हैं, उसको पांच साल भी कंटिन्यूसली नहीं चलाते हैं। इसलिए कह रहा हूं लॉन्ग टाइम के लिए एक पर्पज लेकर चलिए, एक टारगेट अमाउंट सेट करके चलिए। आपका जो टारगेट अमाउंट है वो कितना है, किसी का पचास लाख होगा, किसी का बीस लाख ही होगा, उसके अकॉर्डिंग काम कीजिए। जैसे एक टारगेट होता है ना, एक पेरेंट्स बच्चे को पढ़ाना चालू करते हैं, पढ़ाते हैं, तो एक टारगेट होता है कि पढ़ लिख के वो अच्छा इंसान बने। फिर बच्चा खुद अपने माइंड से सोचता है कि उसे क्या बनना है, क्या करना है, तो एक दिमाग में एक टारगेट है, उसके टारगेट है तभी वो काम कर रहा है। ऐसे ही टारगेट आपको इसके अंदर लेकर काम करना पड़ेगा, तब आपको एक करोड़ रुपए का रिटर्न मिल सकता है। और यही रिटर्न, यही रिटर्न लोग दस दस करोड़ रुपए, पंद्रह पंद्रह करोड़ रुपए बना रहे हैं। सर अमाउंट थोड़ा सा बढ़ा दीजिए, ये उन लोगों के लिए जो बहुत कम पैसा कमाते हैं, पंद्रह बीस हजार रुपए कमाते हैं, पंद्रह सौ रुपए महीने के निकाल सकते हैं। और हाँ, ये पैसा निकलेगा कैसे? ये पैसा आपको जैसे ही आपकी तनख्वाह आ रही है ना खाते में, एक तारीख को आ रही हो, किसी की पांच को आती है, किसी की सात तारीख को आती है, भैया तनख्वाह आते ही सबसे पहला काम क्या करना है, बीस हजार रुपए तनख्वाह आ रही है, पंद्रह सौ रुपए अलग निकाल दिए हैं एसआईपी के लिए, आपने कटवा दिए हैं या अलग निकाल दिए हैं पंद्रह सौ रुपए। बस आपकी जब तनख्वाह ही बची अठारह हजार पांच सौ रुपए, भैया इसी के अंदर आपको खर्चे चलाने हैं, तो आप इसको रेगुलर कर पाओगे, वरना आपकी बीच में ब्रेक हो जाएगी। जब आप इसको पूरे खर्चे निकालने के बाद सोचोगे कि यार पंद्रह सौ रुपए बच गए हैं तो एसआईपी कर देता हूं मैं, इस महीने डाल देता हूं, इस महीने छोड़ देता हूं, तब सोचोगे तो नहीं हो पाएगा। और अभी भी सोच रहे हो तो सोचते ही रह जाओगे भैया, आपका कोई कुछ नहीं कर सकता है। इसलिए सही जगह सही तरीके से इन्वेस्टिंग आप करिए।
और जो रिटर्न की बात करिए, फिर मैं कहता हूं ये रिटर्न परमानेंट नहीं है, ये अप डाउन होता रहता है और ये एसबीआई का प्रमोशन नहीं है, मैं एसबीआई में नहीं कह रहा हूं, मैंने सिर्फ और सिर्फ प्लान का रिव्यू किया है। तो इसी तरह के और इंफॉर्मेटिव वीडियोस मैं आपके लिए लेकर आता रहता हूं। आपको क्या चाहिए कमेंट में आप जरूर बताइएगा। जय हिंद, जय भारत।